हे गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं शुभम सुदामा। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने गूगल ड्राइव से कोई भी पेज या डॉक्यूमेंट आप कैसे स्कैन करके किसी को सेंड कर सकते हैं और अपने मोबाइल में भी सेव कर सकते हैं। जब से ये कैम स्कैनर बंद हुआ है तो बहुत सारी प्रॉब्लम आ रही है, बहुत सारे स्कैनर का ऑप्शन आ रहा है। तो मैं आपको इसमें बेस्ट जो है आपके फ़ोन में ही जो ऐप होता है वो होता है ड्राइव। गूगल ड्राइव आपके फ़ोन में प्री इंस्टॉल रहता है, नहीं रहता तो आप उसे डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। और इसी में आपको स्कैन का ऑप्शन मिल जाता है, बहुत ही बेस्ट क्वालिटी आता है। तो वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, सो आप देखते रहिए। सबसे पहले करना क्या है, आपको अपना ड्राइव ओपन कर लेना है। मान लीजिए मेरा ड्राइव ये रहा, ठीक है, मैं इसे ओपन कर लूँगा। इसके बाद आपको यहाँ पे प्लस का ऑप्शन दिख रहा होगा नीचे में, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आपको दिखाई देगा दो तीन, फोल्डर, अपलोड, स्कैन। तो हमें स्कैन वाले पे क्लिक करना है, किसी और पे दिमाग नहीं घुमाना है, स्कैन वाले पे सिंपल सा क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद देखिए मेरे पास एक बुक है जो कि सोशल स्टडी की बुक है और ये मेरी सिस्टर की बुक है, इंडियन इंडस्ट्रीज़ आपको दिख रहा है। तो यहाँ पे आपको दो तीन ऑप्शन दिख रहा है। यहाँ पे आप चाहे तो फ्लैश लाइट ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद चलिए मैं इस फ्लैश लाइट को ऑफ कर देता हूँ। अब अपने अकॉर्डिंग मेरे पास लाइट अच्छी है तो मैं इसे ऑफ कर देता हूँ क्योंकि वो चमकने लगेगा। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे फ़ोटो क्लिक कर लेंगे कुछ इस तरीके से। अब हमें फ़ोटोज़ ठीक लग रहा है, हम ओके कर देंगे। अगर इसमें ब्लर आ जाता तो आप इसे रीटेक कर सकते हैं इस तरीके से। तो हमने फिर से ले लिया, रीटेक कर लिया और इस पर ओके कर देंगे, ठीक है। अब देखिए ये हमारा फ़ोटो दिखने लगा इस तरीके से। आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग इसे क्रॉप भी कर सकते हैं, ठीक है, बाद में भी कर सकते हैं, अभी भी कर सकते हैं। डन है। हमें कुछ फ़ोटो ऐड करनी है फिर से, तो इस पर क्लिक करेंगे तो दूसरा पेज हम सेलेक्ट कर लेते हैं, फिर वैसे ही ओके कर देंगे। पेज सही आ रहा है तो हम ओके कर देंगे, फिर से हम ऐड कर देंगे तीसरा पेज। तो आप इस तरीके से तीन चार पेज आप अपनी मर्जी के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। तो मैं ओके कर देता हूँ। इसके बाद तीन पेज हो चुका है। आप चाहें तो इसमें कलर भी चेंज कर सकते हैं, ब्लैक कलर कर देते हैं, ठीक है। पहला पेज हो गया। यहीं पे ऑप्शन दिख रहा है कलर, ठीक है, यानी कि हमें ब्लैक एंड वाइट नहीं रखना है, तो हम इसे जो नॉर्मल कलर होता है वो नॉर्मल कलर में मैंने कर दिया है, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, सेव कर सकते हैं, क्रॉप कर सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं, ये आपको कुछ ऑप्शन दिख जाता है, ठीक है। तो हम इसे कर देते हैं सेव। आप और फोटो लेना चाहते हैं बीस, चालीस, पचास। इसके बाद आपको इसका नाम क्या देना है, फाइल का नाम, तो मैं कर देता हूँ social studies chapter three thirteen, ठीक है, चैप्टर ट्वेल्व।
चैप्टर ट्वेल्व, जिससे कि मुझे फ़ाइल ढूंढने में दिक्कत ना हो। अब मैं इसे सेव कर दूंगा, ठीक है। अब हम देख लेते हैं अपने फोल्डर में, हमने पीडीएफ में सेव किया था। अब देखिए यहाँ पे ये वेटिंग फॉर वाईफाई क्यों लिख रहा है, चलिए मैं आपको बैक ले जाता हूँ, यहाँ पे समझाता हूँ। सेटिंग है, सबसे नीचे ऑप्शन है, यानी कि क्या होता है ड्राइव में कई बार अपने आप ही फोटो अपलोड लेने लगता है, इसलिए बहुत से लोग इसे वाईफाई में कर देते हैं। नॉर्मल अगर इसे हटा देंगे तो आपका डाटा कंज्यूम करेगा। तो हम इसे क्लिक करेंगे और इसे रीट्राई पे कर देंगे, तो आपके जो आपके मोबाइल में डाटा होगा उससे ये अपलोड होगा। सो गाइस आप देख सकते हैं ये मेरा अपलोड हो चुका है, आपके नेटवर्क की स्पीड के हिसाब से डिपेंड करेगा। इसके बाद आप इस थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आप डायरेक्ट यहाँ से शेयर कर सकते हैं व्हाट्सएप पे या ईमेल पे, किसी और पे, ठीक है। आप इसे मेक विजुअल ऑफलाइन कर सकते हैं, यानी नेट ना हो, गूगल ड्राइव आपने ओपन किया तो भी आप इसे देख सकते हैं, ठीक है। और इसके लिए शेयरिंग लिंक ऑफ नहीं करना है, ऑन कर देना है इसको, ठीक है। शेयरिंग लिंक ऑन, अगर आप लिंक शेयर करते हो तो लिंक अगर ऑफ होगा तो शेयर नहीं होगा। इसके बाद देखिए एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यह है डाउनलोड्स, यानी कि इसे आप अपने सिस्टम में डाउनलोड कर लीजिएगा। देखिए मेरा डाउनलोड हो चुका है। और एक और ऑप्शन दिखाता हूँ, ये देख रहे हैं ऐड टू स्टार, इसे आप ऊपर कर सकते हैं, यानी कि आपका तीन सौ चार सौ पीडीएफ है तो उसमें सबसे ऊपर रखना चाहते हैं तो इसलिए हो सकता है। और ऑफलाइन वाला मैंने बता दिया कि इंपॉर्टेंट क्यों है इस तरीके से। अब देखिए मेरा डाउनलोड हो चुका है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी डाउनलोड हो रहा है, ऊपर देख सकते हैं आप सोशल स्टडीज़ चैप्टर थर्टीन। तो वेट कर लेते हैं। सो गाइस मेरा डाउनलोड हो चुका है। हम चलते हैं अपने फाइल मैनेजर में, फाइल एक्सप्लोरर जो होगा आपका उसमें जाएंगे, ठीक है। उसके बाद अपने डाउनलोड्स में देखेंगे, सबसे ऊपर मेरा देखिए सोशल स्टडी का आ गया पीडीएफ। मैं दिखा देता हूँ पीडीएफ कैसा दिखता है। तो कुछ इस तरीके से पीडीएफ दिख रहा है, ठीक है। यही हमने सेव किया था। आप यहाँ से भी सेंड कर सकते हैं, इसे फिर से डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ से भी सेंड कर सकते हैं। अब बार बार तो आप गूगल ड्राइव ओपन करके किसी को सेंड करेंगे नहीं, तो आप सबसे अच्छा ऑप्शन क्या है, डाउनलोड कर लीजिए और उसके बाद उसे से, सेव सेंड कर दीजिए, ठीक है। सो ये सिंपल सा तरीका था फाइल स्कैन करने का ऑप्शन, ठीक है। तो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं, अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching this video.